हेलो गाईज मेरा नाव मेरा यान आज की वीडियो काफी जादा खास होने वाली है आज मैं लेकर आया हूँ कैंपिंग किट फर आरसी कर्स गाईज इस तरीकी की जो किट है शायद यह आप लोगों ने पुरे यूट्यूब पे कहीं देखी होगी यह बॉक्स के अंदर है हमारी कैंपिंग किट तो आज फटा फट से इसको अनबॉक्स करेंगे और यह कैंपिंग किट को हमारी आरसी कार्स के साथ किस तरीके से हम लोग यूज कर सकते हैं यह आज की वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ ये camping kit जो है मैं जिमनी के साथ यूज़ करूँगा LC 80 के साथ यूज़ करूँगा और मेरे पास एक US military की जीप है इसके भी साथ यूज़ करने वाला हूँ बॉक्स को मैं यहां से खुलने वाला हूँ गैस आपने अभी तेक इस वीडियो पे लाइक नहीं किया तो ज़रूर से लाइक करो चानल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चानल को ज़रूर से सब्सक्राइब करके all notifications को भी ज़रूर से on कर देना तो सबसे पहले ये बड़ी वाली camping kit मैं आपको बताने वाला हूँ उसके बाद एक और चीज मैंने खास और पर जिमनी के लिए खरी दिया है वो भी दिखा देता हूँ जैसे कि ये बॉक्स आप देख सकते हो इसके साथ इस तरीकी कि soldiers वगेरा भी मिलते हैं यहाँ पे इसका नाम वगेरा दिया गया है ओके तो बॉक्स जो है इधर से उपन हो जाता है ओ माई गॉड इसके अंदर देख वार कितनी धेर सारी चीजें दी गई है तो सबसे पहले यह चोटे-चोटे से soldiers मैं आपको दिखा देता हूँ यह soldiers जो है हमारे पास यह जितनी भी इनकी अंदर हम लोग बैठा सकते हैं अगर मैं इसको यहाँ पर बैठा हूँगा नगाइस अब देख सकते हो यह इस तरीके से steering पकड़के Jeep को completely चला सकता है वाउ, soldier को इसके अंदर लगाने के बाद Jeep का पूरा look ही change हो चुका है आप इसके अंदर और भी चीज़े हैं वो भी एक बार दिखा देता हूँ मैं आपको जैसे की यह chairs है यह भी camping के लिए काम में आजाएंगी यह एक दूसरी वाली chair है दो chairs मिले हैं इसके साथ यहाँ पे एक छोटा सा container है यह भी camping के लिए काम में आजाएगा और गाईस एक ट्रॉली भी है यह ट्रॉली completely cloth की बनी हूँ है नीचे की तरफ इस तरीके के tires दिये गए आप चाहे तो यह ट्रॉली को यह कोई भी car के पीछे fit कर सकते हो इसको भी रखते हैं side में यहाँ पे मिला है एक table table chair के सामने आजाएगा आप देखोगा इस यहाँ से जो चीजे मैं आपको बताने वाला हूँ यह काफी ज़ादा interesting होने वाली है यह एक tent है यह tent को किस तरीके से use करना है अभी मैं आपको दिखा देता हूँ देख सकते हो और बिल्कुल real tent जैसा ही यह लग रहा है इसके नीचे हम लोग हमारी जो RC कर से उसको पार्क कर सकते हैं इस तरीके से सेट कर सकते हैं चेर्स वगिरा यहाँ पे आजाएगी और यह ट्रॉली भी इसके नीचे यहाँ पे आजाएगी ऐसा लग रहा है कि मैं कोई यहाँ पे real camping का काम कर रहा हूँ अभी यहाँ पे नीचे हम लोग अच्छी खासी shade मिल जाएगी तो इसके साथ एक और चीज भी आती है वो है बीबी क्यू सेट यह बीबी क्यू सेट को हम लोग यहाँ पे इस तरीके से लगा सकते है के अंदर एक और पनी है तो इसके अंदर देखते हैं क्या क्या चीजें दिये गए है इसके साथ तो ट्रैक्शन बोड भी मिले है यह ट्रैक्शन बोड कैसे यूज करना है भी मैं आपको बता आता हूँ मानलोगी हमारी जो जिमनी है कहीं कीचण में फस गई है तो यह ट्रैक्शन बोड इसके टायर्स के सामने रखके हम लोग इसको कीचण के अंदर से निकाल सकते हैं पूरा का पूरा जो डेमो है यह भी मैं आपको बताने वाला हूँ ठीके दूस्तों यह सारी चीज़ें मेरको यह बॉक्स के अंदर मिली थी एकस और बॉक्स भी था मेरे पास वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ या एक ट्राली को हम लोग कोई भी ओफर Shazam mlak करके पीछे सेट कर सकते हैं जैसे कि अभी मैं आपको example दिखा देता हूँ, यहाँ पे एक trunk है, आप इसको एक suitcase भी बोल सकते हो, या फिर एक संदूग भी बोल सकते हो, इसके अंदर बहुत सारे सामान को अगेरा हम लोग रख सकते हैं, छोटा है, यह इससे बड़ा, यह इससे बड़ा, यह सबसे जाधा बड़े size का trunk है, आप इन सभी को इसके अंदर में डाल देता हूँ, नीचे की तरफ magnets दिए गए, यह इस तरीके से यहाँ पे fix हो जाएगा, अब इसको जो हम लोग set करेंगे, हमारी जिमनी के पीछे, यहाँ पे दो स्कूरूस में लगा दोगा, फिर गाईज यह perfectly इसके पीछे fit हो जाएगा, ठीके गाईज देखो, जिमनी के पीछे में ने, यह ट्रॉली को connect कर दिया है, अब हमारी जिमनी काफी ज़ादा बड़े size की लग रही है, तो आज मैंने जो ट्राक बनाया है, देखते हैं, जिमनी यह ट्रॉली को लेकर ट्राक के उपर चल पाईगी, आफिर नहीं, बाकी आप देख सिकते हो, यहाँ पे प्रॉपर तरीके से, मैंने जो कैम्पिंग सेटप है, यह लगा दिया है, और यह जो ट्रॉली है, हम लोग दूसरे कार के पीछे भी लगा कि, आज ट्राक के उपर चलाने वाले हैं, यह कनूपी लगाने के बाद में तो है, मैं खुद अभी कहीं कैम्पिंग सेटप में बैठावा हूँ, चलो अभी मैं आप लगों को ट्राक दिखा देता हूँ, यहाँ पे सभी कार्स को मैंने रख दिया है, एक स्पेशल कार भी आ चुकिए ट्राक के उपर चलने के लिए, यह है BMW i8, ठीक है, ट्राक शुरू होने वाला है, यह रोड के उपर से, रोड के उपर आते आते, सामने आ जाएंगे बहुत सारे, खतरनाक और चार कोनी वाले स्पीड ब्रेकर, उसके बाद कार आएगी, यह स्टेप्स के उपर, यह स्टेप्स बहुत ज़्यादा हाइट में बनाए है, स्टेप्स के उपर से चडने के बाद, यहाँ से देखो इस तरीकी का ब्रेज आएगा, उसके बाद मेरे को लबता है गाइस, आदे से ज़्यादा जो कार है, यह स्टेप्स से नीचे उतरते समय गिर जाएगी, बाकी जो भी कार बचेगी, उसको चड़ना होगा यहाँ पर, यहाँ पर देखवार इस तरीकी का रैंप मेंने बना दिया है, काफी पतला सा रैंप है, उसके बाद हमारे ट्रैक की सबसे खतरनाक चीज यहाँ पर आने वाली है गाईस, देख रहे हो, यह ब्रिच कितना ज़्यादा स्लिम मेंने बनाया है, भाई, कार को देखो, यहाँ पर अपने आपको बैलेंस करके, यहाँ तक आना पड़ेगा, सामने है सिगनल्स, रेट आने पर कार को रुखना होगा, ग्रिन आने पर कार को आगे बढ़ते जाना होगा, ठीक है, अगर एक भी टायर नीचे फिसलेगा ना गा, इस कार जो है, हमारी धडाम से, यह पानी के अंदर गिर सकती है, और कार खराब भी हो सकती है, फिर यहाँ से है, एक दम तगड़ा वाला स्टीप कार को सही तरीके से बैलेंस करके, यहां नीचे की तरफ उतरना होगा यहां पे कार फिसल के नीचे भी गिर सकती है यहां पे भी देख रहे हो बहुत ही कम विर्थ मैंने रखा है बाकी कार को यहां से शार्प टन लेके उपर चड़ाई करनी पड़ेगी यहां से हमारी कार चड़के आएगी यह वाले ब्रिच के उपर तो हमारी हाँ जितनी भी कार से हैं उनका साइस थोड़ा सा छोटा है तो उनके टायर जो है यह गैब के अंदर फस भी सकते हैं बाकी कार को देखो यहां उपर आना पड़ेगा फिर इस तरीके का एक लूप मैंने क्रियेट कर दिया है उसके बाद हमारी कार आएगी यह वाले ब्रिच के उपर यहां पर भी नीचे की तरफ देखूँगा इस मैंने पानी रग दिया है अगर कार यहां से फिसल के नीचे गिरेगी तो खराब भी हो सकती है बाकी यहां पर इस तरीकी के बड़े बड़े होल्स है कार के टायर इसके अंदर फस भी सकते हैं यहां तक जो भी कार पहुंचेगी वो होगी हमारी आज के ट्रैक की विनर देखते हैं गई आज कौन जिता है चलो सबसे पहले BMW i8 को ही में चलाने वाला हूँ चलो स्टार्ट कर रहा हूं मैं रोड के उपर तो देख़वार एकदम बवाल लग रही है यह अब इसके सामने आ चुके हैं स्पीड ब्रेकर्स यह क्या हो रहा है BMW के साथ यह नहीं जा पारी है सामने के टायर जो है उपर चड़ चुके है अब देखते हैं उपर चड़ पाईगी या फिर नहीं उत्तरी यह नहीं चड़ पारी है यार तो देखो मैं आपको दिखा देता हूँ टायर तो काफी स्पीड से घूम रहा है यह टू विल ड्राइव भी है इस वज़े से सामने के टायर को ग्रिप नहीं मिल पानी के कारण यह नहीं चड़ पारी है तो अब BMW को हटाते है साइड में यह बाहर हो चुकी है ट्रैक से अब हमारे आठ टायरों वाली ट्रैक्टर को चलाते हैं इसके पीछे एक ट्रेलर भी अटाच है अब देखते हैं गाइस क्या यह चल पाएगी या फिर नहीं अभी चला रहा हूं मैं इसको वो अरे भाई मेरे को लगा की काफी अराम चली जाएगी एक स्पीड ब्रेकर के उपर से चल गई थी अब देखो इसके आगे नहीं चल पा रहे है गाईजे इसको थोड़ा सा रिवस लेके वापस चलानी के लिए ट्राइ करते हैं अब थोड़ा सा स्पीड में निकालने के लिए ट्राइ करूँगा इसको ओए ये क्या हो गया रार इसके साथ अच्छा पीछे जो ट्रॉली लगी है इसका वेट जादा होने के कारण ट्राइकटर तो आगे बढ़ रही है पर ट्रॉली का वेट ये नहीं खैच के लेके जाँ पा रही है तो चैडली इसको यहीं पे इमेल को रोकना पड़ेगा यह नहीं बढ़ पा रही ही आगे अब तक दो कार्स यहां पे फेल हो चुकी है अब आजुकी है हमारी वीलिस जीप इसके पीछे मैंने ट्रॉली को भी अटाच कर दिया है ट्रॉली के अंदर वजन भी रख दिया है गाइस मैंने देखते हैं ये कितनी दूर तक अब ट्रैक के ओपर चल पाएगी और इसकी ग्राउन क्लिरंस भी काफी जादा है दूसरे कार्स के मुकाबले में च कि आप देखते हैं गाइस क्या ये स्टेप्स के उपर से उपर चडाई कर पाएगी और नहीं काफी आराम चाड़ गई है ओ ये तो शेक हो रही है पुरी तरीके से उलब इसके अंदर इतनी जादा पावर नहीं है कि ये उपर चड़ाई कर सके थोड़ा सा इसको मैं पीछ कर रहा हूं यह बिल्कुल भी आगे मूब नहीं कर पा रही है वे आज का ट्रैक दिखने में बड़ा ही इजी लग रहा होगा पर यहां पर आप देख सकते हो जीप की क्या हालत हो चुकी है इसको भी अभी ट्रैक से बाहर जाना पड़ेगा अब आ चुकी हमारी ट्योटा ल्सी एटी यह एक बहुत ही पावरफल ओफ रोड रसी कार है इसके पीछे भी मैंने ट्रॉली को अटाच कर दिया है चलो स्टार्ट करते हैं चला रहा हूं भी मैं इसको वे स्पीड ब्रेकर तो इसके सामने काफी जादा चोटे लग रहे हैं काफी आशे स्पीड ब्रेकर तो निकल चुकी है अब इसके सामने स्टेफ सा चुकिए है भाई साथ एसकी पावर बेगार कितनी जादा कमाल कि linguistic steps के उपर से भी चड़ाई कर चुकी है ओ भाई उतर भी चुकी है देखते ही देखते अब इसको ऐसे ही आगे चड़ाने वाला हूँ मैं ओ भाई अब थोड़ा सा power जादा देके मैं इसको यहां से निकालने वाला हूँ ठीक है ये देखो ये चड़ चुकी है ठीक है आगे बढ़ाते हैं इसको अब मैं इसको ऐसे ही धीरे धीरे करके ब्रीच के उपर लेके जाने वाला हूँ ओ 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 फाई मैं को लगा था ये तोयोटा LC80 इतना जादा वेट लेकर काफी आराम से उपर चड़ जाएगी मैं इसको जैसी उपर चड़ा रहा था अचानक से इसका गेर स्लिप हो चुका है यार इतनी जादा पावरफुल कार देखो यहां पे आके फज गई है completely अब यहां पे सिर्फ बची है हमारी जिमनी पीछे इसके मैंने ट्रॉली को अटाच कर दिया है देखते हैं गाइस क्या जिमनी यह ट्राक योपर चल पाएगी आप फिर नहीं स्टार्ट करते हैं स्पीड ब्रेकर के उपर तो इसको की हालत हुई थी मिर को लग रहा है गई जिमनी की भी वही हालत होने वाली है इससे उपर यह नहीं चड़ पा रही है पर इसके अंदर एक चीज़ मस्त दी गई है वो है इसका डिफरेंशल लॉक वो मैंने अभी ओन कर दिया है इसकी पावर देखो भाई साब मज़ा आ गया यार देख रहे हो कितनी मस्त परी किसे रैंप के उपर चड़ी जा रही है ठीक है इस थोड़ा सा स्पीड में इसको यहां से निकालूगा मैं भाई मिर को लगा था कि यह फसेगी फिर एक बार ट्राइ करते हैं यह देखो निकल चुकी है थोड़ा सा मैं इसकी स्पीड बढ़ा दी थी यहां पर अब ऐसे ही आगे बढ़ाने वाला हो में इसको भाई यहां पर मिर को थोड़ा सा डर लग रहा यार क्यूंकि देख रहे हो बहुत ही खतरनाक सा यह ब्रिज है ठीक है पता नहीं कब सिगनल गिरेगा जैसे ही सिगनल गिरेगा मिर को यहां पर रुपना पड़ेगा पर देखो अभी तक सिगनल गिरा नहीं है हमारी कार आगे जाते जा रही है ओ भाई सिगनल नहीं गिरना चाहिए तो guys देखो गाड़ी सही चलने के कारण यहाँ पे green signal आ चुका है गाड़ी के अंदर कुछ भी दिक्कत होगी तो यहाँ पे red signal आने लगएगा ठीक है एकदम perfectly भाई पीछे की ट्रॉली भी आप देख सिपती हो जरा भी unbalance नहीं हो रही है अब इसको मैं बहुत ही धान से नीचे उतारने वाला हूँ क्यूंकि यह हमारा अब एकदम last chance होने वाला है इसको बोलते हैं जिमनी की पावर क्या ही मस तरीके से निकल चुकी है देखो यहाँ पे guys मैं इसको बिल्कुल भी वरना यह दिवार से टकरा भी सकती है यहाँ से मैंने इसको एकदम sharp turn करा दिया है देखते हैं पीछे की trolley कैसे react करती है इसकी और थोड़ा सा sharp turn लेना पड़ेगा वरना इसकी trolley यहाँ पे फस भी सकती है ओ माई गाड मजा आ गया यार इसकी controlling काफी ज़्यादा कमाल की है यहाँ से यह वापस से उपर चड़ाई कर रही है यहाँ पे भी इसको एकदम sharp turn लेना पड़ेगा वरना यह नीचे पलट के गिर सकती है तोड़ा सा और मैं पीछे कर लेता हूँ अब देखो गाई यह perfect position में आ चुकी है अब इसको मैं उपर चड़ा रहा हूँ बहुत मस तरीके से उपर चड़ रही है ओ भाई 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 साब मजा आ गया यार क्या ही चल रही है देख रहे हो गाई ओ भाई कहीं बेभी अभी तक यह नहीं रुक रही है ब्रिज बहुत ज़ादा हिल रहा है यह इदर आकर थोड़ा सा फस चुकी है ओए ब्रिज देखो है कितना ज़ादा जूल रहा है यहाँ पर अब मेरे को लग रहा है ज़ाई traction board यूज करने का समय आ चुका है हमारी जिन्नी के साथ आ चुके है traction boards उनको मैंने रखा है पीछे की तरफ अब यह traction boards को निकाल लेते हैं तो पीछे के tires को जो बिल्कुल भी grip नहीं मिल पा रही थी तो इक काम करते हैं यह एक traction board में रखूँगा यह वाले tire के नीचे दूसरा वाला traction board रखूँगा मैं यह वाले tire के नीचे त्रैक्शन भूट्स में इनके नीचे लगा दिया है अब देखते हैं गईस का यह उपर चड़ पाएगी आ फिर नहीं ओए भाई देख रहे हो magic of traction board क्या याराम से चड़ गई गाई दिये अब देखो पीछे की यह ट्रॉली भी traction board को यूज करके उपर आ चुकी है मजा आ गया भाई सच बता रहा हूँ अब इसको ऐसे ही आगे बढ़ाते है मेरे को लग रहा है आगे भी traction board यूज करना पड़ेगा क्यूंकि आगे बहुत बढ़ा ग्याप है यहाँ पर आकर यह वापस से फस सुकी है इसको यहाँ पर भी प्रॉपर तरीके से ग्रिप नहीं मिल पा रहा है ठीक है इस बार traction board सामने के टायरों में भी यूज करेंगे पीछे के टायरों में भी यूज करेंगे तो इसको थोड़ा सा पीछे में कर लेता हूँ यहाँ पर एक traction board लग चुका है दूसरा वाला traction board यहाँ पर लगाने वाला हूँगा इस बार देखो मैं car को बहुत ही slow चलाऊँगा वरना यह traction board यहाँ से निकल के नीचे भी गिर सकते हैं बहुत slowly slowly मैं इसको लेके आ रहा हूँ ठीक है सामने के टायर चड़ चुके हैं ओ भाई यह देखोगा इस traction board थोड़ा सा slip हो रहते almost हमारी car ऊपर चड़ के आ चुकी है अब ट्रॉली भी चड़ चुकी है भाई अब देखोगा इसके सामने है यह गढ़े यह गढ़ों में से भी काफी अराम से हमारी जिमनी चल रही है almost track इसने खतमी कर लिया है अब थोड़ा सा बच्चा यह पहुच चुकी है हमारी जिमनी और यह बन चुकी है आज के track की champion मेरे को नहीं लगा था ही कि जिमनी यहां तक पहुँच पाएगी में को तो लगा था कि Toyota LC80 काफी अराम से जी जाएगी पर आज जिमनी ने भाई एकदम कमाल करके रख दिया है और सबसे जादा मजा मेरे को है यह camping setup यहां पे लगा के तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बताओ यह camping setup आपको कैसे लगा और यह भी बताओगी आज की वीडियो में आपको सबसे जादा अच्छी कार काउंची लगी चलो भी मैं दिने वाला हूँ शाउट आउट पहला नाम है फारस, मशूर, मशूर, वाइभव, उमर, अजीत, अमित, सिधार्त, फिरोज, विपिन, विनाएक तैंक्यू दोस्तों इतने अच्छे कमेंट्स करने के लिए और दोस्तों आपको भी चाहिए शाउट आउट तो इस वीडियो पर कर दीजे लाइक नीचे कर दीजे कमेंट, बाई दोस्तों